सब्सक्राइब कीजिए tech guru support चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके samsung के मोबाइल में not registered on network problem आ रहा है तो इसको कैसे ठीक करें, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए सीखते हैं कि इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है। तो दोस्तों, इसके लिए मैं आपको तीन चार ट्रबल शूट बताऊंगा, उसको आपको फॉलो करना है, फिर आपको ये प्रॉब्लम कभी भी नहीं आएगी। तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल के सिम को एक बार निकालना है और उसको दोबारा से ठीक से लगाना है। उसको एक बार साफ़ कर लीजिएगा। कई बार उसमें धूल मिट्टी लग जाती है या फिर कार्बन जमा हो जाने के कारण आपका सिम मोबाइल में ठीक से कनेक्ट नहीं होता है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। ये एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। तो एक बार अपने सिम कार्ड को दोबारा से साफ़ करके अच्छे से लगाइए, आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ओके, अगर फिर भी नहीं होता है तो चलिए मैं आपको आगे का सॉल्यूशन बता देता हूँ। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। अब आपको एक बार देख लेना है कि आपके मोबाइल में एरोप्लेन मोड ऑन है या नहीं। अगर एरोप्लेन मोड ऑन है तो इसको ऑफ कर लीजिएगा। इसके बाद अब आपको आ जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको कनेक्शंस करके एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिम मैनेजर का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। सिम मैनेजर पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका सिम कार्ड शो हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए बगल में आपको एक छोटा सा बटन दिखेगा, अगर ये बटन ऑफ है तो इसको ऑन कर दीजिएगा, और अगर दो सिम लगा हुआ है तो दोनों में इस बटन को ऑन कर दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको बैक आना है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोबाइल नेटवर्क्स का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब देखिए अगर आपके मोबाइल में नेटवर्क नहीं आ रहा है, not registered बता रहा है, तो आपको डाटा रोमिंग ऑन कर लेना है। अगर ये प्रॉब्लम नहीं हो रही है तो इसको ऑफ रखिएगा। फिर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा नेटवर्क मोड, आपको इस पर क्लिक करना है। अब इसमें से आपको L T E, three G, two G select करके रखना है। अगर आपका मोबाइल फाइव जी है तो यहाँ पर एल टी ई के साथ five G, four G, three G लिखा हुआ आएगा, तो उसको आपको सेलेक्ट करके रखना है। एल टी ई ज़रूर होना चाहिए। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको सबसे ऊपर तीन डॉट दिखेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट टू डिफ़ॉल्ट, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से ए पी एन सेटिंग को रीसेट कर देना है। रीसेट करने के बाद अब आपको इसको दोबारा से ऐसे सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ से आप बाहर आ जाइए। फिर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा नेटवर्क ऑपरेटर्स, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन है सिलेक्ट ऑटोमेटिकली, तो इसको आप एक बार ऑफ कर दीजिए। जैसे आप इसको ऑफ करेंगे तो यहाँ पर नेटवर्क ऑपरेटर अपने आप चेक करने लग जाएगा। अब यहाँ से आपको बैक आ जाना है।
तो यहाँ पर आपका ये नेटवर्क ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो जाएगा। ये सेटिंग करने के बाद अब आपको अपने मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है। तो अपने मोबाइल को एक बार या तो रिस्टार्ट कर लीजिए या फिर उसको स्विच ऑफ करके दोबारा से ओपन कीजिए। उसके बाद जब आप अपने मोबाइल में आएंगे तो आपका ये प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। अगर फिर भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो एक बार आप नेटवर्क कनेक्शन चेक कर लीजिए। अगर नेटवर्क कनेक्शन ठीक है, सब कुछ आपने करके देख लिया, फिर भी आपका ये प्रॉब्लम नहीं हट रहा है, तो आपको अपने सिम को एक बार दूसरे मोबाइल में लगाकर चेक करना है। अगर वहाँ पर भी ये प्रॉब्लम आ रही है तो हो सकता है कि आपका सिम कार्ड ख़राब हो गया हो, करप्ट हो गया हो या फिर वो ब्लॉक हो गया हो। तो उसके लिए आप जा सकते हैं सिम कार्ड की दुकान पर जहां से आपने सिम कार्ड लिया था। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।